हेलो फ्रेंड्स मेरे स्पामिस्ट्री एंड स्टॉलजी वीडियो चैनल पर आपका स्वागत है तो आज हम अनायलसिस करेंगे से हैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीजें हमें सीखने के लिए मिलती हैं तो as usual शुरू करूँगा fingers के analysis से उसके बाद चेक करेंगे fingers की setting को and mounts को और सबसे last में हम चेक करेंगे lines को इस तरह से पुरे hand का जो analysis हम complete करेंगे तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूँ सासा draw करता जाओंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत न हो दोस्तो वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताना चाहूंगा यह जो number आपको आपकी screen के उपर नजर आ रहा है यह मेरा WhatsApp number है अगर आप भी अपने हाथ की वीडियो बनवाना चाहते हैं यह phone consultation लेना चाहते हैं तो आप हमें इस number पर WhatsApp के जरीए, signal के जरीए या फिर टेलेग्राम के जरीए message send कर सकते हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो हतेली है कुछ इस तरहें से एक complete square shape बनाती हुई नजर आ रही है जो indicate करती है एक hard working type की nature को और अगर हम इनकी fingers को चेक करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं काफी thick fingers हैं और medium length में इनकी fingers नजर आ रही हैं और fingers के उपर काफी सारी बारीक सीधी खड़ी रिखाएं इस तरह की रिखाएं आपको नजर आ रही होंगी ऐसी रिखाओं का होना काफी positive माना जाता है ऐसे native जिनकी सभी fingers पर ऐसी रिखाएं मौजूद हो एक मिलंसार सभाव के होते हैं दूसरों के साथ बहुत अच्छे से तहजीब से पेश आने वाली नेचर इनकी रहती है और हम fingers की thickness की बात करें तो अच्छी thickness में fingers का होना indicate करता है कि native की energy and stamina काफी अच्छा रहने वाला है fingers की लंबाई की बात करें तो अब देखें कि यहाँ पर shiny finger काफी अच्छी length में है shiny finger का अच्छी लंबाई में होना थिक होना दर्शाता है कि ऐसे native काफी मेहनती nature के रहने वाले होते हैं और अपनी इनी खूबियों की वज़़ा से अपनी hard working nature अपनी discipline की वज़़ा से ही life में अच्छी तरक्य करपाने में ऐसे व्यक्तिक कामियाब हो जाते हैं अगर हम बात करें इनकी index finger की अब यहाँ पर देखेंगे यह finger काफी थिकर अच्छी लंबाई में है और सूर्या finger के मुकाबली अगर देखा जाए तो यह finger थोड़ी सी ज्यादा length में नजर आ रही है जब भी index finger अच्छी लंबाई में हो कि ऐसा व्यक्ति समाज में काफी अच्छा मान समान पाने में कामियाब हो जाता है अगर हम बात करें इनकी सूर्या finger की तो यहाँ पर बेशक्ष सूर्या finger इनकी गुरू finger के मकाबले थोड़ी सी short जरूर है लेकिन weak बिल्कुल भी नहीं है यह finger भी अच्छी लंबाई में नजर आ रही है जिसकी वज़े से native की creativity का level अच्छा रहता है ऐसे native एक बहुत अच्छा social circle बना पाने में भी कामियाब हो जाते है overall इस finger का ज्यादा लंबाई में होना native को क्यों पर परशानियों में डालता अगर यह finger ब्रस्पधी finger से ज़्यादा लंबी हो तो native risk taker हो सकता तो यहाँ पर एक अच्छी स्थिती में इनकी सूरिया finger नजर आ रही है बात करते हैं इनकी mercury finger की तो अब यहाँ पर देखेंगे mercury finger यहाँ पर अच्छी length में है और सूरिया finger का जो top falange है वहाँ तक पहुँचती हुई नजर आ रही है इस finger का अच्छी लंबाई में होना दर्शाता है कि native के communication skills काफी बहतर रहेंगे ऐसे व्यक्ति का business equipment भी strong रहता है और अपने अच्छे communication skills की वज़य से ऐसे native अच्छा धन कमा पाने में भी अपने जीवन में काम्याब हो जाते हैं अगर देखा जाए इनकी fingers के बीच में हलके gap नजर आ रहे हैं इस तरह के gaps का होना indicate करता है कि native काफी independent सभाव का होगा थोड़ी सी जिद्धी nature रहने की सभावनाएं भी इस तरह के gaps दर्शा आते हैं और यहाँ पर gaps होने से native थोड़ा खर्चीला भी हो सकता है बात करते हैं fingers के बाद इनके सभी mounts की उसके बाद हम चेक करेंगे इनकी सभी रिखाओं को भी तो अगर मैं यहाँ पर एक line draw करता हूँ तो कुछ इस तरह की एक रेखा बनकर सामने आ रही है जिसमें आप देख सकते हैं इनका सूर्य परवत, शनी परवत और गुरू परवत तीनों high set हैं यहाँ से इनका जो बुद्ध परवत है, mercury का area है थोड़ा सा low set हो रहा है जिसकी वज़ा से native की nature थोड़ी shy रह सकती है लेकिन अगर देखा जाए, तो इनका जो बुद्ध का area है यहाँ आपको हलका सा उपर की तरफ उठा हुआ नजर आएगा एक लंबी mercury line यहाँ पर मौजूद है इस तरह की mercury रेखा का होना, बुद्ध परवत की तरफ चलने वाली ऐसी strong रेखा अगर हाथ में हो तो native का business strong हो जाता है ऐसे व्यक्ति बिजनस के जरिये भी अच्छा धन कमा पाने में काम्याब रहते हैं और यहाँ पर खड़ी रेखाओं का होना, native को sympathetic nature का बनाता है ऐसी रेखाएं अगर बुद्ध परवत पर बिल्कुल स्पष्ट नजर आ रही हो तो ऐसे व्यक्ति के भीतर काफी अच्छी healing qualities होती है ऐसा व्यक्ति sympathetic होता है, दूसरों की मदद करने वाला होता है अपने शब्दों से, अपने करमों से, अपनी सिलाहा या consultation से भी लोगों की problems को दूर कर सकता है यहाँ पर ऐसी रेखाओं का होना native को भागयशाली बनाता है और अगर हम देखें, इनके हाथ में काफी अच्छा money triangle बन रहा है तीन रेखाओं से money triangle बनता है, सबसे पहली रेखा यहाँ जो नीचे से उपर की तरफ जाती है इस रेखा को कहा जाता है fate line दूसरी रेखा जिसको हम कहते हैं mind की line और तीसरी रेखा जिसको कहा जाता है mercury line जब यह तीनो रेखाओं एक दूसरे को touch करती है तो जो center में यह triangle बनता है इस triangle को money triangle यह धन तरिकोन कहा जाता है जिन लोगों के हाथ में ऐसा complete धन तरिकोन बनता है ऐसे व्यक्ति अपने जीवन में अपनी महिनत के बलबूते पर काफी अच्छा धन accumulate कर पाने में काम्याब हो जाते है अपनी old age सक पहुंचते पहुंचते ऐसा व्यक्ति काफी rich हो जाता है और इनकी old age भी काफी अच्छी रहती है बात करते हैं कि सूर्या परवत की हुई और कुछ इनको cross करती है ऐसी काफी सारी रिखाएं यहाँ पर नजर आ रही होंगी जादा रिखाएं इस परवत पर होना native की जो multi-tasking capability है उसको show करती है यहाँ पर काफी अधिक रिखाएं होने से ऐसा व्यक्ति एक ही समय में काफी सारे काम करने की कोशिश में भी लगा रहता है जिस वजह से थोड़ी focus में कमी आती है और ऐसा व्यक्ति किसी भी एक काम को perfectly नहीं कर पाता जो इन्हें life में कई दिक्तों का सामना करने में मजबूर करती हैं overall इन्हें अपने किसी एक creativity का पर focus करने की जरूरत रहती है जब ऐसा व्यक्ति किसी एक विशह पर focus करता है तब ही ऐसे व्यक्ति को अच्छी तरक्की मिल पाती है बात करते हैं इनकी शनी परूरत की आप देख सकते हैं शनी का जो एरिया है हलका सा दबता हुआ नजर आ रहा है हलका सा कमजोर होता हुआ जिस वज़े से जीवन में काफी मेहनत रहती है काफी संश भी करना पड़ता है लिकिन एक लंबी शनी रेखा अगर हाथ में हो तो उस संगर्ष का फल भी ऐसे व्यक्ति को अच्छा मिलता है आप देख सकते हैं यहां से शुरू होने वाली एक लंबी रेखा जो लगबग इस सेरिया तक उसके बाद यहां से फिर से यह रेखा कंटिन्यू होती हुई और यहां से भी आपको एक रेखा इस तरह ऐसे डबल होती हुई शनी रेखा नजर आएगी शनी परवत के उपर और इस सेरिया में इस रेखा का डबल होना इंडिकेट करता है कि नेटिव ओल्ड एज में भी काफी अच्छा धन कमाएगा और ऐसे व्यक्ति की ओल्ड एज सुखमाए रहेगी और जो इनकी भागया रेखा है काफी अच्छी नज़र आ रही है लेकिन बीच बीच में कई पर यह रेखा आपको कटती हुई भी नज़र आएगी जैसे यहां पर कुछ बारीक रिखाएं इस भागया रेखा को टच कर रही है या क्रॉस कर रही है इस तरह कि जो हरे रंग में बने रिखाएं बनाई हैं यहां पर इनकी फेट लाइन को क्रॉस कर रही है जिनने हम काफी उतार चड़ा भी रहते हैं काफी अपसंड डाउंस का ऐसे व्यक्ति को सामना करना परता है लेकिन जब एक लंबी भागया रेखा हाथ में होती है वैसा व्यक्ति हर तरह के संघर्ष करता हुआ जीवन में काफी अच्छी उच्चाई तक पहुंच जाता है बात करते अपनी नॉलेज की वज़य से समाज में काफी अच्छा मान समान पाने में कामयाब होते हैं यहाँ पर आपको कुछ आड़ी रिखाएं नजर आ रही होंगी ऐसी रिखाएं जिने हम लाइन्स ऑफ सिंपथी भी कहते हैं ऐसी रिखाएं हतेली पर होना नेटिव को सिंपथा फॉर्मिशन बनती हुई भी नजर आएगी इस माउंट के ओपर अगर स्क्वाइर जैसी फॉर्मिशन बन रही हों तो यहाँ बहुत ही पॉजिटिव होती है अगर स्क्वाइर का चिन यहाँ पर हो तो ऐसे व्यक्ति की जो स्प्रिच्वालिटी है वो प्रोटेक्टड रह और अंत में आकर एक विशनु सिंबल इस रेखा के लास्ट में बनता हुआ आपको नजर आएगा इस तरह का विशनु चिन जब हथेली पर बनता है तो ऐसे व्यक्ति भागशाली होते हैं अपनी लाइफ में अगर ऐसा व्यक्ति इमानदारी से काम करता रहे तो बहुत की परापत करता है लेकिन अगर ऐसा नेटिव जिसके हाथ पर विशनु चिन हो गलत रास्ते पर चल कर धन कमाने की कोशिश करे तब जीवन में बहुत सारी दिक्तों का सामना भी ऐसे व्यक्ति को करना पर सकता है ओवरॉल इनकी हार्ट लाइन काफी अच्छी है कर्वड हा लेकिन साथ ही साथ यहर एक जगा जगा से आपको स्ट्रेस-लाइन की वज़य से वीक होती भी नजर आएगी जिस वजह से इनने लाइफ में फोड़ा स्ट्रेस भी रहेगा बात करते हैं इनकी लाइन अफ लाइन आफ लाइफ की अप यहाँ पर देखेंगे लाइफ लाइ जिनकी लाइफ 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 related issues को भी इनको सहन करना होगा बात करते हैं इनके शुक्र परवत की अब यहां पर देखेंगे जो वीनस का एरिया है उपर की तरफ उठा हुआ है जिसकी वजह से नेटिव को जीवन में हर तरह की सुक्सुधाएं मिल जाती है लेकिन उसके साथ साथ यहां पर बहुत सारी बारीक आपको ऐसी रिखाएं और इनको क्रॉस करने वाली रिखाएं कि मेश जैसी यहां पर फॉर्मेशन आपको बनती हुई नजर आएगी ऐसी फॉर्मेशन का शुक्र परवत पर बनना अच्छा नहीं माना जाता ऐसे विक्ति को अपनी मैरिड लाइफ को लेकर और रिलेशनशिप्स को लेकर दिक्तों का सामना करना पड़ सकता है अगर हम बात करें इनके चंदर परवत की तो यह जो एरिया है चंदर का एरिया कहलाता है यहां पर आपको बहुत सारी ऐसी बारीक रिखाई नज़र आएंगी ऐसी रिखाई जितनी अधिक होती है चंदर परवत के उपर उतनी ज़्यादा यात्राएं रहती है लेकिन यहाँ पर ज्यादा रिखाई होने से नेटिव को थोड़ी एंग्साइटी भी फील होती है अगर आप यहाँ पर देखोगे आपको बहुती बारीक रिखाऊं से एक फिशनुमा अक्रिती बनती हुई नजर आएगी यहाँ जो एरिया रहता है केतू का एरिया है और यहाँ पर अगर मचली का चिन बने तो यहाँ बहुती भागशाली होता है ऐसे व्यक्ति विदेश यात्राएं करते हैं ऐसे व्यक्ति को जीवन में कई बार अचानक धनलाव होते हैं inherited property मिलने की संभावनाएं भी इस तरह का fish का symbol देता है यह चिन व्यक्ति को काफी lucky बनाता है और एक तरह से विपरीत राज्योग की तरह काम करता है ऐसा चिन होने से native को जीवन में कई बार sudden wealth gains और inheritance मिलने की संभावनाएं बढ़ जाती है तो दोस्तों ये कुछ analysis थे इनके hand के बारे में और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी स्वालों के जो आब एक ही वीडियो के तरह दे पाऊं लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन या स्वाल रह जाता है तो इनसे request है कि अगर इनका कोई question pending है तो मुझे WhatsApp पे message करें मेरा वीडियो watch करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद